दोस्तों, आज इस लेख में हम दांत के दर्द के बारे में जानेंगे। इस लेख में हम पढ़ेंगे कि दांत का दर्द क्या है, दांत के दर्द के कारण और इससे छुटकारा पाने के लिए कुछ आयुर्वेदिक नुस्खों पर चर्चा करेंगे। तो चलिए लेख की शुरुआत करते हैं, पर इसके पहले कृपया वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जब भी दांतों में दर्द होता है तो व्यक्ति कुछ खा नहीं सकता। दांत के दर्द के कारण हमेशा परेशान रहता है। यह भी संभव नहीं है कि बार-बार होने वाले दांत दर्द के इलाज के लिए रोगी अपना काम धंधा छोड़कर डॉक्टर के पास चला जाए, इसलिए घरेलू उपचार की ज़रूरत पड़ती है। अगर आप भी परेशान हैं तो दांत दर्द के लिए घरेलू उपाय आजमा सकते हैं। दांत में दर्द होना वैसे तो एक आम समस्या है, लेकिन ये बेहद असहनीय होता है। दांत दर्द की वजह से कई बार चेहरे पर सूजन भी आ जाती है, यहाँ तक कि सिर में दर्द भी हो सकता है। दांत का दर्द किसी भी उम्र में हो सकता है। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं कि दांत का दर्द क्या है। आयुर्वेद के अनुसार दांत में दर्द वात दोष के कारण होता है। खान पान में सुधार, साफ सफाई एवं घरेलू नुस्खों से दांत के दर्द से छुटकारा पाया जा सकता है। दोस्तों, दांत दर्द के दो प्रकार होते हैं, जिनमें से नंबर 1 है, इसमें दांतों में तेज दर्द होता है, जिसे शार्प टूथ पेन कहते हैं। यह कुछ खाते समय या बात करते समय एकदम तेजी से होता है। इसमें दूसरा प्रकार है, इसमें दर्द ज़्यादा गर्म या ठंडा खाना खाने के कारण होता है। इस दर्द को डल टूथ पेन भी कहते हैं। यह हल्का तथा ज़्यादा लंबे समय तक रहता है। दोस्तों, दांत में होने वाले दर्द के कारणों के बारे में भी जान लेते हैं, जिनमें से नंबर 1 है, स्वस्थ दांतों के लिए दांतों का ध्यान रखना ज़रूरी होता है। दांतों का ख्याल नहीं रखा गया तो दांतों में कीड़े लगने का डर रहता है। इससे दांतों में कैविटी हो जाती है। यह दांत के दर्द का कारण बनता है। नंबर 2, दांतों की जड़ों का कमज़ोर होना। गलत तरीके से दांतों की सफाई करने से दांतों की जड़ें कमज़ोर हो जाती हैं। इससे दांतों में दर्द होता है।
नंबर 3, दांतों के टूटने से भी दांतों में दर्द होता है। नंबर 4, अकल दाढ़ यानी कि विस्डम टूथ निकलने के दौरान दांतों में असहनीय दर्द होता है। नंबर 5, अधिक मीठे खाने से भी दांत दर्द होता है। मीठा खाने के बाद खाने के अंश दांतों और मसूड़ों में रह जाते हैं। यह कीटाणु अम्ल पैदा करते हैं जो दांतों को नुकसान पहुंचाते हैं। यह संक्रमण दांतों की जड़ों तक पहुंचकर दांतों में दर्द पैदा करता है। नंबर 6, कैल्शियम की कमी के कारण दांत कमज़ोर पड़ जाते हैं, जिस कारण दांतों में दर्द होता है। नंबर 7, दांतों में बैक्टीरिया के infection के कारण दर्द होने लगता है। तो आइए दोस्तों, अब जान लेते हैं दांतों के दर्द के लिए घरेलू उपचार क्या हो सकते हैं। एलोपैथिक उपचार में केवल दांत के दर्द को कुछ समय के लिए दबाया जाता है और इसके लिए पेन किलर्स या एनाल्जेसिक्स खाने को बोला जाता है। एलोपैथिक दवाओं से शरीर में साइड इफ़ेक्ट होने का खतरा भी रहता है, इसलिए दांत के दर्द से छुटकारा पाने के लिए घरेलू उपचार करना फ़ायदेमंद होता है, जो ये हैं। नंबर 1, लौंग का प्रयोग। एक लौंग को दांत के नीचे दबाकर रखने से दांत दर्द में आराम मिलता है। लौंग का तेल भी दर्द को भगाने में प्रभावी होता है। नंबर 2, लहसुन के प्रयोग से दांत दर्द का उपचार। दांत में दर्द होने पर लहसुन को चबा लें। इसके अंदर मौजूद एलिसिन प्राकृतिक जीवाणुरोधी एजेंट है, दांत दर्द को खत्म करता है। नंबर 3, हींग के सेवन से दांत दर्द से मुक्ति। चुटकी भर हींग को मौसमी के रस में मिलाकर रुई में लगा लें। दर्द वाले दांत के पास रखें। यह daant ka dard दूर करने का सबसे अच्छा घरेलू उपचार है। नंबर 4, हल्दी के सेवन से दांतों के दर्द में आराम। हल्दी एक प्राकृतिक एंटीबायोटिक्स है। हल्दी, नमक और सरसों के तेल के पेस्ट को दर्द वाले स्थान पर लगाना चाहिए। नंबर 5, दांतों के दर्द से छुटकारा पाने के लिए आलू का इस्तेमाल। आलू को छोटे टुकड़ों में काटकर कच्चा ही अच्छी तरह चबाएं।
नंबर 6, दांत दर्द की परेशानी में प्याज से फायदा। प्याज अपने गुणों के कारण मुंह के जीवाणु एवं बैक्टीरिया को नष्ट कर देते हैं। दांत में दर्द होने पर प्याज के टुकड़े को दांत के पास रखें या चबाएं। नंबर 7, बेकिंग सोडा से दांत के दर्द का उपाय। रुई को पानी में डालकर निचोड़ लें, इसमें बेकिंग सोडा छिड़कें, फिर इसे दर्द वाले दांत पर अच्छी तरह घुमाएं। इसके अलावा गुनगुने पानी में बेकिंग सोडा डालकर उससे कुल्ला करें। नंबर 8, काली मिर्च का पाउडर दांत के दर्द का इलाज। दांतों में ठंडा एवं गर्म लगने से होने वाले दर्द के लिए काली मिर्च पाउडर और नमक को बराबर मात्रा में मिलाएं। इसमें कुछ बूंद पानी मिलाकर पेस्ट बना लें। इसे दर्द वाली जगह पर लगाकर कुछ मिनट के लिए छोड़ दें, दर्द ठीक हो जाता है। नंबर 9, अमरूद के सेवन से दांत दर्द का इलाज। अमरूद के पेड़ की ताज़ी पत्तियों को साफ करके मुंह में रखकर चबाएं। अमरूद के पेड़ की ताज़ी पत्तियों को पानी में उबालकर ठंडा कर लें। इसमें नमक मिलाएं और कुल्ला करें। अमरूद के पत्तों में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। इसके प्रयोग से दांत के दर्द में आराम मिलता है। नंबर 10, हाइड्रोजन पेरोक्साइड से दांत दर्द का उपचार। हाइड्रोजन पेरोक्साइड से कुल्ला करें। यह दर्द और सूजन को ठीक करता है, बैक्टीरिया को दूर करता है। इसके अलावा यह दांतों में लगे प्लेक एवं मसूड़ों से निकलते खून की समस्या को भी दूर करता है। दोस्तों, इसके अलावा यह भी जान लेते हैं कि दांत दर्द में आपका खान पान और जीवन शैली कैसी होनी चाहिए, जिनमें से नंबर 1 है, मीठे और चिपचिपे पदार्थ का सेवन कम से कम करें। नंबर 2, बहुत ज़्यादा ठंडा और बहुत ज़्यादा गर्म चीज़ें ना खाएं। नंबर 3, कुछ भी खाने के बाद अच्छी प्रकार से कुल्ला करें। नंबर 4, नियमित रूप से सुबह और सोने से पहले ब्रश से दांतों की सफाई करें। नंबर 5, हर 6 महीने में अपने दंत चिकित्सक से दांतों का चेकअप कराएं। दोस्तों, दांत दर्द होने पर डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए, आइए यह भी जान लेते हैं।
ऊपर बताए गए टिप्स आजमाने के बाद भी अगर दांत दर्द से आराम ना हो तो तुरंत किसी नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें। आप इन अवस्था में डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं। यदि दांत का दर्द एक दिन से ज़्यादा बना रहे और घरेलू उपचार करने से आराम ना मिल रहा हो, मसूड़ों से खून एवं बदबू आ रही हो, अकल दाढ़ के कारण होने वाला दर्द यदि बहुत अधिक हो रहा हो। दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसी अधिक जानकारियों के लिए कृपया वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।